Hello welcome back to the channel. So आज हम रिव्यू करने वाले हैं एक बीस्ट का, मतलब this vehicle in terms of sheer size and space will totally delight you. So today will do the review of Kia Carnival. ये इसका लेटेस्ट मॉडल है। यहाँ पे क्या क्या फीचर्स हैं, कितना स्पेस है, क्या अलग अलग चीज़ें आपको यहाँ पे देखने को मिलती हैं, उन सब चीज़ों के बारे में अपन बात करने वाले हैं। So before we start, special thanks to Khatwani Kia for helping me out. अगर आपको Kia का कोई प्रोडक्ट देखना है, शोरूम की सारी कॉन्टैक्ट डिटेल्स डिस्क्रिप्शन में है। कॉल करिए, अपने अपॉइंट बुक करिए, then go to showroom and have a look. Now let's start with the video. So start करते हैं वॉक राउंड से। सबसे पहले मैं आपको Kia Carnival का प्राइस बता देता हूँ। सो इसमें आपको तीन वेरिएंट्स देखने को मिलते हैं, Prestige, Limousine and Limousine plus. The variant we have today is the Limousine, ये मिड वेरिएंट है। इसके ऊपर भी एक और वेरिएंट आता है limousine plus. प्राइस स्टार्ट होता है Kia Carnival का thirty lakh ninety nine thousand rupees ex showroom से and goes till thirty five lakh forty nine thousand rupees ex showroom. और एक चीज़ मैं आपको और बता दूं यहाँ पे कि इस पे ना चार महीने की वेटिंग है, तो <laughs> अगर आपको लेना है तो आपको जल्दी से बुक करना पड़ेगा बिकॉज इसमें चार महीने की वेटिंग है। और बहुत सारे मतलब आजकल पॉलिटिशियंस, बड़े-बड़े लोग इस गाड़ी को यूज़ करते हैं because the amount of comfort, the amount of space this vehicle will offer you, no other vehicle at this price point will do. So वो एक चीज़ है। सबसे पहले अपन फ्रंट से स्टार्ट करते हैं। सो, <laughs> देखिए, अगर मैं इसके विड्थ के बारे में बात करूं, आप यहाँ पे ही देख के समझ पा रहे होंगे, मतलब मैं यहाँ दिखाता हूँ, ये अपने पास कारेंस खड़ी है और यहाँ पे अगर आप देखें the sheer width of this vehicle is on another level. मतलब इतनी ब्रॉड है ये गाड़ी, जब रोड पे आप इसको चलते हुए देखोगे ना, आपको लगेगा कि यार कितनी ब्रॉड है, कितनी बड़ी है। So the width is a lot. सामने आपको न्यू Kia का लोगो मिल जाता है। Here we have the grille. Grille भी यार इतनी मैसिव है, मतलब आपको वीडियो में समझ में नहीं आ रही होगी, बट जब आप इसको सामने देखोगे ना कि ग्रिल इतनी बड़ी दिखती है। आपको फ्रंट पार्किंग सेंसर्स मिल जाते हैं। Here we have the projector setup. And नीचे की तरफ देखें तो आपको आइस क्यूब फॉग लैम्प्स मिल जाते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा क्रोम का यूज़ किया गया है, यहाँ पे पियानो ब्लैक है, यहाँ पे ब्रश्ड एल्यूमिनियम फिनिश मिलता है। So in terms of premiumness यार यहाँ पे कोई भी चीज़ नहीं छोड़ी गई है। The width, the presence is on another level, उसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अब मैं आपको इसका इंजन दिखा देता हूँ। सो इंजन आपके पास सिर्फ एक ऑप्शन है, ट्रांसमिशन का भी सिर्फ एक ही ऑप्शन है, ज़्यादा ऑप्शंस आपको नहीं मिलने वाले हैं because this is not a driver's car, this is something in which you will be chauffeured around. So एक ही इंजन का ऑप्शन है, एक ही ट्रांसमिशन का ऑप्शन है। आप बेस लो, टॉप लो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है।
सो, आपको यहाँ पे मिलता है 2.2 लीटर्स का diesel engine C R D I 16 valve ये प्रोड्यूस करता है 200 P S and 440 N M का टॉर्क। बट ये बात मैं आपको यहाँ पे ही बता देता हूँ कि don't look at the torque figures, because यहाँ पे जो आपको पावर डिलीवरी मिलती है ना, it's on the linear side, ताकि जब आप गाड़ी के अंदर बैठो और आपका ड्राइवर गाड़ी चलाए तो आपको ना वो झटका फील नहीं हो। So the power delivery is on the linear side, और ठीक है, not a driver's car but comfort आपको यहाँ पे पूरा मिलने वाला है। बाकी यार यहाँ पे हाइड्रोलिक स्ट्रट्स रहते ना तो बहुत बढ़िया रहता, because <laughs> looking at the premiumness मेरे को इस हुड को उठाने का मन नहीं कर रहा है। बाकी यहाँ पे आपको इंसुलेशन मिल जाती है, सिर्फ एक ही इंजन ऑप्शन है, एक ही ट्रांसमिशन ऑप्शन है, सिर्फ ऑटोमेटिक है, कोई यहाँ पे आपको ज़्यादा ऑप्शंस नहीं मिलने वाले। बाकी इंजन भी यार बहुत क्लीन दिखता है। बिल्ड क्वालिटी के बारे में बात की जाए तो बिल्ड क्वालिटी में यार कोई दिक्कत नहीं, because this is literally the same spec जो अपन को फॉरेन में मिलता है। सो बिल्ड क्वालिटी के मामले में कोई दिक्कत नहीं है। अब हाँ, बहुत से लोग यहाँ पे ये बोलने वाले हो कि भैया नई वाली Kia Carnival फॉरेन में आ गई है, अपन को अभी भी पुरानी वाली मिल रही है। ठीक है यार, because see the thing is अपने यहाँ के जो इंडियन लॉज है ना, वो दो लीटर के ऊपर वाले इंजन, पाँच मीटर से लंबी गाड़ी, इन सबको ज़्यादा फेवर नहीं करते हैं। तो कंपनीज को भी यार सोचना पड़ता है कि मतलब कितना प्राइस रखेंगे कि गाड़ी बिके कि नहीं बिके। सो, अगर एकदम नया मॉडल ले आए, फिर उसके बाद टैक्स लॉज भी इतने खतरनाक हैं और फिर उसके बाद इतना टैक्स भी देना है, गाड़ी का प्राइस यार कहाँ पहुँच जाएगा। सो Kia को भी सोचना था कि कोई ऐसी गाड़ी लेके आई जाए जो मतलब इंडिया में सेल तो कर पाएँ। तो प्राइस यार देखो जितना ऑफर करती है ना ये गाड़ी, उसके हिसाब से बहुत तगड़ा प्राइस है इस गाड़ी का। अब आते हैं इसके साइड की तरफ। सो <laughs> five one one five M M इसकी लेंथ है, बहुत ही लंबी गाड़ी यार, मतलब आपको वीडियो में समझ में नहीं आ रहा होगा बट बहुत ही लंबी गाड़ी है। सो वेरी लॉन्ग। और <laughs> इसके व्हील्स की तरफ अपन चलते हैं। सो, आपको ये डायमंड कट अलॉय व्हील्स मिल जाते हैं, डुअल टोन। प्रोफाइल के बारे में बात की जाए सो प्रोफाइल है आपकी two thirty five by sixty R eighteen, eighteen inch के आपको अलॉयज मिल रहे हैं। बाकी यहाँ से आप देखो, मतलब यार <laughs> मैं इतनी गाड़ियों के रिव्यू करता हूँ बट वहाँ पीछे तक का चक्का ना, मतलब जब भी मैं गाड़ी से यहाँ से यहाँ दिखाता हूँ तो यहीं पे चक्का रहता है, बट इसका चक्का देखो कहाँ पे, वेरी लॉन्ग यार, बहुत लंबी गाड़ी। और ये देखो पूरा नीचे तक आपको पेंटेड मिल रहा है, बहुत प्रीमियम दिखता है ये। ओ आर वी एम में आपको टर्न सिग्नल्स मिल जाते हैं, यहाँ पे क्रोम का यूज़ किया गया है, आपके हैंडल्स भी क्रोम के हैं। सो ये सब चीज़ें यार बहुत बढ़िया लगती हैं। ऊपर की तरफ आपको रूफ रेल्स मिल जाते हैं और शार्क फिन एंटीना मिल जाता है। अब आते हैं इसके रियर की तरफ। सो रियर से भी यार मतलब the broadness, the width of this vehicle यार, वो मेरे को सबसे ज़्यादा मज़ेदार लगती है। मतलब जब आप इस गाड़ी से कहीं जाओगे ना, ऐसे एकदम मतलब चौड़े में आप पहुंचोगे ना तो आपको मज़ा आ जाएगा। यहाँ पे आपको एलईडी टेल लाइट्स मिल जाती है, यहाँ पे Kia का लोगो है, we have wiper, washer and defogger, high mount stop lamp आपको मिल जाता है। यहाँ पे लिमोजीन का बैच है, यहाँ पे क्रोम स्ट्रिप, यहाँ पे Carnival, rear parking camera with rear parking sensors. नीचे की तरफ आपको ये सिल्वर स्किड प्लेट मिल जाती है, यहाँ पे थोड़ा सा रबराइज्ड एलिमेंट मिलता है।
So first of all we have power tailgate. So आपको पावर टेल गेट मिल रहा है, यहाँ पे मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ एक बटन दबाते ही आपका खुल जाएगा। और यहाँ पे स्पेस देखो यार, मतलब देख रहे हो स्पेसेस देखो, यहाँ देखो तीन चार सूटकेस तो यहीं पे आप रख दोगे। और ये सीट यार बहुत कमाल की है, मतलब देखो अगर आप चाहो तो आप इनको वहीं पे फोल्ड कर सकते हो और यहाँ पे अपना सामान रख लो। यहाँ या तो आपके पास ये ऑप्शन रहता है कि आप इनको यहाँ पे ऐसे अंदर भी कर सकते हो, तो फिर आपके पास ये फ्लैट फ्लोर हो जाता है, फिर आप आराम से मतलब जितना सामान वामान रखना है वो सब रख सकते हो। सो दोनों ऑप्शन है आपके पास। अगर आपको यहाँ पे रखना है तो यहाँ रख लो, सीट वहाँ पे रहेगी, या फिर अगर आपको वहाँ पे नहीं रखना है, पूरा चाहिए तो दोनों कॉन्फ़िगरेशंस आपको मिलते हैं। दैट इज़ रियली गुड। यहाँ पे आपको 12 वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट मिल जाता है, बहुत सारे हुक्स हुक्स दिए गए हैं, यहाँ पे भी आपको हुक्स मिल जाते हैं। थर्ड रो के लिए आपको कप होल्डर्स मिलते हैं, यहाँ पे भी एक चार्जिंग पॉइंट दिया गया है for the third row. Speaker ईकर यहाँ पे मिलते हैं। ऑल्सो आपको थर्ड रो में भी ब्लाइंड्स मिलते हैं। सो <laughs> थर्ड रो में भी आपके पास ब्लाइंड्स हैं। ऊपर की तरफ आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको लाइट मिल जाती है। सो मतलब यार इन टर्म्स ऑफ फीचर्स यहाँ पे कोई चीज़ की कमी नहीं है। मतलब देखो एक बात दिखाता हूँ मैं आपको, यहाँ पे आपको हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट मिल रहे हैं सेकंड रो में, गाड़ियों में फर्स्ट रो में नहीं मिलते, यहाँ पे आपको सेकंड रो में हाइट एडजस्टेबल सीट बेल्ट मिल रहा है। और ऊपर का रूफ लाइनिंग देखो, मतलब इतनी अच्छी रूफ लाइनिंग है इसकी, इतनी प्रीमियम आपको फील होगी। सो या the interior feels really good. अब इसको बंद कर देते हैं और आगे की तरफ चलते हैं। सो, इस गाड़ी के अंदर जाने के लिए आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ज़रूरत नहीं है। यहाँ पे एक बटन दी गई है, जैसे ही आप इसको प्रेस करते हैं आपका ये जो डोर है ना ऑटोमेटिकली स्लाइड हो जाता है। फिर आपको मतलब कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, या तो ये आपका शॉफर आपके लिए कर देगा, या तो अगर आप खुद भी करते हो तो आराम से कर सकते हो। अब यहाँ पे यार आपको इतने सारे एडजस्टमेंट मिलते हैं, मतलब इस सीट में इतने सारे एडजस्टमेंट हैं, मैं आपको सब कुछ बताता हूँ। सबसे पहले ये वाला जो है ये सीट को आगे पीछे करने के लिए, then we have this one जो आपके ये सपोर्ट को एक्सटेंड कर देता है, then we have this one जिससे आप सीट को यहाँ वहाँ कर सकते हो, मतलब अगर आपको और उस वाले पैसेंजर से दूर बैठना है तो आप इसको यूज़ कर सकते हो। And then we have the recline one. तो यार मतलब इतने सारे एडजस्टमेंट हैं और एडजस्टमेंट की तो कोई कमी नहीं है। एक हाथ से ताकत लगानी पड़ेगी, आय हाय।
हाँ बहुत ताकत है। हाँ हाँ <laughs> तो यहाँ पे आपको आर्मरेस्ट भी मिल जाता है। तो here we have this armrest. आपको लेदरेट अपहोल्स्ट्री मिलती है और सीट में देखो यार आपको परफोरेशन मिल रहा है, इतनी मतलब कमाल की सीट है। हेडरेस्ट देखो। सो अब मैंने यहाँ पे सीट पूरी पीछे कर ली है, आगे वाली सीट भी एकदम पीछे है, इससे पीछे नहीं आएगी। और मैंने अपनी सीट पूरी पीछे कर ली है। और यहाँ पे स्पेस देखो, under thigh support is really good. आराम से इतने कंफर्टेबली मैं बैठा हूँ ना, और यहाँ से मैं पूरे एडजस्टमेंट कर सकता हूँ। तो जैसे अगर मेरे को और कंफर्ट चाहिए तो यार मैं इसको उठा लूँगा और मेरे को कंफर्ट मिलेगा। <laughs> सो दैट्स रियली गुड। मतलब यार इतनी कंफर्टेबल सीट है ना कि आपको मज़ा आने वाला है। और यहाँ से देखिए आप डोर को बंद भी कर सकते हो। And just look at the glass area, मतलब ये पूरे फ्रेम में सिर्फ आपको ग्लास दिख रहा होगा, इतना बड़ा ग्लास है इसमें। मतलब यहाँ पे आपको क्लॉस्ट्रोफोबिक फीलिंग या फिर <laughs> सफोकेशन की फीलिंग ये सब तो बिल्कुल भी नहीं आने वाला है। और यहाँ पे आपको ब्लाइंड भी मिल जाता है। अब अगर आप यहाँ पे देखो तो आपको पूरी क्लाइमेट कंट्रोल की सेटिंग्स मिल जाती हैं, बिकॉज इस गाड़ी में आपको थ्री जोन क्लाइमेट कंट्रोल मिलता है। सो आप तीन अलग अलग टेम्परेचर सेट कर सकते हो, ड्राइवर के लिए, को ड्राइवर के लिए और पीछे के लिए, तीनों जगह के लिए अलग अलग temperature. So that is really good. But इसकी प्लेसमेंट यहाँ मेरे को उतनी अच्छी नहीं लगी, बिकॉज जैसा कि मैंने अभी आपको बताया कि ड्राइवर के पीछे कभी भी कोई वीआईपी इंसान डायरेक्टली बैठना पसंद नहीं करता है, वो इस वाली सीट को ज़्यादा प्रेफर करता है। सो, इस वाली सीट से उसको कंट्रोल करना वोंट बी द ईजीएस्ट। अगर इसकी प्लेसमेंट यहाँ पे होती ना तो ज़्यादा बेटर रहता, but not a big problem because वहाँ से भी आप पूरी सेटिंग कर सकते हो। सो आपका शॉफर पूरी सेटिंग वहाँ से कर सकता है, नॉट अ बिग प्रॉब्लम। बाकी यहाँ पे आपको एसी वेंट्स मिल जाते हैं, यहाँ पे लाइट्स मिल जाती है, यहाँ पे आपको एयर प्यूरीफायर मिल जाता है विथ वायरस प्रोटेक्शन, सो वो भी बढ़िया चीज़ है। यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपको यूएसबी और 220 वॉट का आउटलेट मिल जाता है। सो अगर आपको अपना लैपटॉप वैपटॉप चलाना है वो सब आप यहाँ से चला सकते हो। आपको यहाँ पे मैगजीन होल्डर्स भी मिल जाते हैं। And on this limousine variant आपको ये 10.1 इंचेस का इंटरटेनमेंट पैकेज मिलता है only on this side. If you go for limousine plus तो आपको इस तरफ भी मिलेगा। सो, अगर आप एक वेरिएंट ऊपर जाते हो तो आपको दोनों तरफ एंटरटेनमेंट पैकेज मिलेंगे, but on this limousine variant आपको इस तरफ मिलता है 10.1 इंचेस का। इसमें आपको जो देखना है वो देख सकते हो। सो, एकदम ऐसे बढ़िया राजा टाइप बैठ के <laughs> जो देखना चाहते हो देख लो। सो, यार कंफर्ट, मतलब जो स्पेस है, मतलब देखो यहाँ पे भी आपको एक आर्मरेस्ट मिल रहा है, दोनों तरफ आपके पास आर्मरेस्ट है। स्पेस की तो यार कोई कमी नहीं है, मतलब ये देखो क्या स्पेस है, यहाँ पे भी स्पेस है, डोर पॉकेट्स आर डिसेंट, यहाँ पे आपके विंडो कंट्रोल्स हैं, ये सब आपको प्रीमियम मटेरियल्स मिलते हैं, ये सब सॉफ्ट टच है। और अगर आपको डोर खोलना है ऐसे आप डोर ओपन कर सकते हो, मतलब धक्का मारने की भी जरूरत नहीं है, ऐसे ही ओपन हो जाता है। <laughs> सो दैट्स रियली गुड। अब चलते हैं अपन आगे की तरफ। सो सबसे पहले मैं आपको इसकी की दिखा देता हूँ। ये है Kia Carnival की की। इसमें आपको लॉक अनलॉक, बूट खोलने का ऑप्शन और डोर खोलने का भी ऑप्शन मिल जाता है। सो अगर आपको यहीं से डोर ओपन करना है आप ऐसे सिर्फ चाबी से ओपन कर सकते हो। So that is really good. इसी से बंद भी कर सकते हो।
तो आपका डोर बंद भी हो जाएगा। यहाँ पे आपको रिक्वेस्ट सेंसर मिल जाता है, so that is really good. Chrome door handles हैं। अब बात करते हैं इसके डोर्स के बारे में, डोर्स में क्या क्या चीज़ें हैं। सबसे पहले यहाँ पे आपको ओ आर वी एम कंट्रोल्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपके विंडो कंट्रोल्स हैं, ये सब आपका क्रोम में दिया गया है। जैसे सॉफ्ट टच, यहाँ पे आपको ये प्रीमियम मटीरियल्स मिलते हैं। Door pockets are really big, तो मतलब देखो यार कितनी बड़ी है, यहाँ पे भी जगह है। So that's amazing. Now on this limousine variant आपको पावर ड्राइवर सीट नहीं मिल रही है, but if you go for limousine plus तो आपको power driver seat with ventilation मिलेगी। सो, एक वेरिएंट अगर आप ऊपर जाते हो तो वहाँ पे आपको और फीचर मिल जाएंगे। बाकी यार ये भी बहुत तगड़ी है, मतलब इसमें आपको हाइट एडजस्टमेंट भी मिल रही है और पूरा लेदरेट फिनिश है, परफोरेशन के साथ है। स्टिचिंग इचिंग देखिए इतनी बढ़िया आपको स्टिचिंग मिलती है। सो प्रीमियमनेस के मामले में यहाँ पे कोई भी दिक्कत नहीं है। यहाँ पे आपको ट्रैक्शन कंट्रोल की बटन, एसी की बटन, उसके बाद यहाँ पे आपको इसका इल्यूमिनेशन सेट करने के लिए, फिर हेडलाइट लेवलिंग के लिए, यहाँ से अपना फ्यूल लिड ओपन करने के लिए, और नीचे की तरफ आपको यहाँ पे हुड ओपन करने का ऑप्शन मिल जाता है। अब अगर आप यहाँ पे देखें, सो ये जो थर्ड लीवर है ना, अब आप बोलोगे कि यार ये तो ऑटोमेटिक गाड़ी है, इसमें थर्ड लीवर कहाँ से आ गया। This lever is for your parking brake, तो इसको पैर से आपको अप्लाई करना पड़ता है, ऊपर कोई भी नहीं है कि मतलब ऐसे खींच लो। आपको जो इस गाड़ी में पार्किंग ब्रेक मिलता है वो नीचे की तरफ मिलता है ना। If you go for limousine plus तो आपको इलेक्ट्रॉनिक पार्किंग ब्रेक मिलेगा, but on this limousine variant आपको यहाँ पे मिलता है, जो कि आप पैर से अप्लाई कर सकते हो। और इनिशियली थोड़ा सा वियर्ड होगा, but over the time you will get use to it, और फिर ये बहुत आसान हो जाता है, मतलब सीधा पैर से दबा के आप हैंड ब्रेक लगा सकते हो। सो, यार बहुत अलग अलग चीज़ें हैं इस गाड़ी में। तो सबसे पहले यार आप लोग इस गाड़ी की चौड़ाई देखो अंदर से, मतलब मैं चाहूँ भी ना तो यहाँ तक नहीं पहुँच सकता हूँ, मतलब मेरी हाइट छः फीट है, मेरे हाथ भी अच्छे खासे लंबे हैं, बट स्टिल मैं वहाँ तक नहीं पहुँच सकता। तो लंबाई चौड़ाई तो यार इस गाड़ी की बहुत है। सबसे पहले यार इसके स्टेयरिंग से स्टार्ट करते हैं। तो इस वेरिएंट में आपको लेदर रैप स्टेयरिंग व्हील नहीं मिलता है। If you want leather wrapped तो आपको लिमोजीन प्लस के साथ जाना पड़ेगा। बाकी इसमें नॉर्मल है, इसको पकड़ने का फील अच्छा है। यहाँ पे आपके पास मल्टीमीडिया कंट्रोल्स है, यहाँ पे आपके पास क्रूज कंट्रोल है। स्टेयरिंग आपको टिल्ट और टेलीस्कोपिक दोनों ऑफर करता है, सो दैट्स रियली गुड। यहाँ पे आपको ऑटो हेडलैम्प्स मिल जाते हैं, यहाँ पे आपके पास वाइपर के कंट्रोल्स हैं। अब बात करते हैं इसके इंस्ट्रूमेंट क्लस्टर के बारे में। सो यहाँ पे आपको बड़ा सा टैकोमीटर मिलता है, यहाँ पे आपको बड़ा सा स्पीडोमीटर मिलता है, so that's really good. And बीच में आपको एक एम आई डी मिल जाती है। Now looking at the premiumness यार इसको थोड़ा सा बेटर किया जा सकता था। लाइक अगर आप कारेंस देखो या फिर सेल्टॉस देखो, ये सब में बहुत बेटर आता है, तो ये थोड़ा सा बेटर किया जा सकता था। बाकी इसको आप यहाँ से कंट्रोल कर सकते हो। So you can look at different things like tyre pressure, आपको टी पी एम एस भी मिलता है, डोर लाइट साउंड कन्वीनियंस की सेटिंग्स देख सकते हो, यूरिया का लेवल देख सकते हो, कंपस देख सकते हो। और फिर उसके बाद आपके पास जो अपने वो रहते हैं कि क्या क्या चीज़ें हैं, वो सब चीज़ें तो देख ही सकते हो, मतलब speed, driver information, mileage, real time, तो ये सब चीज़ें आपको इसमें ऑफर हो जाती हैं। सो, ठीक है यार, मतलब यूजफुल है, बट इसको थोड़ा सा बेटर किया जा सकता था लुकिंग एट द प्रीमियमनेस।
ये सब आपका सॉफ्ट टच है। ये वाले मटेरियल्स हार्ड हैं बट ये सब आपका सॉफ्ट टच है। यहाँ पे भी आपका ये सॉफ्ट टच है। सो सॉफ्ट टच मटेरियल्स आपको बहुत मिलते हैं। ये देखो, मतलब कोई शेकीनेस नहीं है, कुछ नहीं हिलता है, मतलब कितनी भी ताकत आप लगा लो, सब कुछ इतने अच्छे से फिट किया गया है ना, तो वो बहुत बढ़िया चीज़ है। यहाँ पे आपको एट इंच का इंफोटेनमेंट सिस्टम मिल जाता है। नाउ अगेन वहाँ पे आपको ten point two five inches का मिलता है, यहाँ पे एट इंचेस का मिलता है, बट ठीक है, इसका टच रिस्पॉन्स अच्छा है, क्लैरिटी अच्छी है, रीड करने में कोई दिक्कत नहीं होती है। इसमें आपको Android Auto and Apple CarPlay भी मिल जाता है, Kia कनेक्ट भी मिलता है, यहाँ से आप अपना एयर प्यूरीफायर भी देख सकते हो, नेविगेशन इसमें आपको मिल जाता है। So yeah the system is good, but थोड़ा और बड़ा, because looking at the size of this vehicle यार ये छोटा सा दिखता है <laughs> तो वो एक चीज़ है। बाकी ठीक है, अच्छा सिस्टम है। उसी के नीचे आप देखें तो आपको क्विक एक्सेस बटन्स मिल जाती है, थ्री जोन क्लाइमेट कंट्रोल जैसे कि मैंने आपको बताया, तो यहाँ से आप पूरा सेट कर सकते हो। यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट और यूएसबी का सॉकेट मिल जाता है। Now if you go for limousine plus, जो इससे ऊपर वाला वेरिएंट है, तो आपको यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग भी मिल जाएगी, इसमें नहीं है, इससे ऊपर वाले वेरिएंट में है। बाकी यहाँ पे आपको स्पेस मिल जाता है, तो कुछ रखना रखना हो तो वो रख लो। यहाँ पे आपको दो कप होल्डर्स मिल जाते हैं। Here we have the switch for the parking sensors and यहाँ से आप एक्टिव इको ऑन कर सकते हो। सो अगर आपको थोड़ा फ्यूल व्यूल बचाना है, आपका ओनर बोल रहा है बेटा थोड़ा सा तंगी चल रही है, आराम से गाड़ी चलाओ, तो वो आप यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हो इको, तो जिससे आप थोड़ा सा फ्यूल व्यूल सेव कर पाओगे। तो यहाँ पे आपका फिर इको इंडिकेटर भी आ जाता है। सो दैट्स रियली गुड। बाकी यहाँ पे आपको एट स्पीड ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन मिल जाता है। Uh, देखिए, नॉट द फास्टेस्ट ट्रांसमिशन, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया था, this vehicle has not been made to be driven like a maniac, it's made for comfort, it's made for luxury. So उसी के हिसाब से आपको इसमें शिफ्ट मिलते हैं, एकदम इमीडिएट शिफ्ट नहीं मिलेंगे, लेड बैक मैनर में मिलते हैं, ताकि आपको बिल्कुल भी झटका ना लगे, बिल्कुल भी एकदम से पावर का रश ना आए। So that is how it has been set. So वो एक चीज़ है। Uh, बाकी uh, अगर आप इससे ऊपर वाले वेरिएंट में जाते हो तो आपको यहाँ पे electronic parking brake with auto hold function भी मिल जाएगा, वेंटिलेटेड सीट के भी बटन मिल जाएंगे। सो वो चीज़ें हैं। यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। Now look at the size of this armrest यार, मतलब इतना चौड़ा है, इतना बड़ा आर्मरेस्ट है यार, मतलब इसमें ऐसे हाथ हाथ रख के ना आपको भी और पैसेंजर को दोनों आराम से रख लोगे, कोई लड़ाई आपकी नहीं होने वाली। इसके अंदर आपको इतना सारा स्पेस मिलता है, मतलब गुफा है गुफा। <laughs> सो, यहाँ पे आपको ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग पॉइंट भी मिलता है, एक, अ, टाइप सी नहीं, यूएसबी सॉकेट है, टाइप सी नहीं है, यूएसबी सॉकेट आपको यहाँ पे मिलता है। बाकी स्पेस देखो यार, मतलब इतना स्पेस है कि पूरा अंदर तक आप सामान वामान रख सकते हो, बहुत गहरा है। सो, बहुत सारा आपको यहाँ पे स्पेस मिल जाता है। यहाँ पे आपको एक ऊपर की तरफ छोटा ग्लव बॉक्स मिलता है। सो अगर आपको कुछ छोटी मोटी चीजें रखना है तो आप यहाँ पे रख सकते हो। नीचे की तरफ आपको लॉकेबल ग्लव बॉक्स मिलता है।
एंड इसके अंदर भी आपको डिसेंट स्पेस मिल जाती है। सो अगर आपको यहाँ पे कुछ कुछ रखना है तो आप वो यहाँ पे रख सकते हो। ऑटो डिमिंग IRVM आपको मिल जाता है इसमें, एस ओ एस, टो और किया कनेक्ट की बटन्स आपको मिल जाती हैं। यहाँ पे आपको एक मिरर मिलता है with lights, so that's good. And इस तरफ भी आपको मिरर मिलता है with lights, so that is again good. Now यहाँ पे यार आपकी बहुत सारी चीज़ें हैं, बट उसके बारे में बात करने से पहले ये देखिए। सो, जैसे कि आप इस गाड़ी को चला रहे हो और आप चाहते हो कि यार मेरे को पीछे वाले लोगों की शक्ल देखना है कि मतलब कोई सब कुछ अच्छे से बैठा है कि नहीं, या फिर कौन मेरे से बात कर रहा है, कैसे बात कर रहा है, तो यहाँ पे आपको ये मिल जाता है, काइंड ऑफ अ मिरर है, जिससे आप पूरा मतलब गाड़ी का एक 360 व्यू टाइप का देख सकते हो। तो आपको एकदम पीछे तक दिखता है कि इस सीट में कौन बैठा है, इस सीट में कौन बैठा है, पीछे कौन बैठा है, तो वो सब आप यहाँ से देख सकते हो। यहाँ पे आपको लाइट्स मिल जाती हैं। Now here we have the power door, अगर आपको इसको ऑन ऑफ करना है तो आप यहाँ से ऑन, अ, कर सकते हो। यहाँ से अपना बूट खोल सकते हो। यहाँ पे आपका ये पूरा स्लाइड करने के लिए, जैसे अगर आपका ड्राइवर है, आ, आप बाहर से आ रहे हो, आप चाहते हो कि एकदम से डोर ओपन हो जाए, तो मैं यहाँ से ही, तो यहाँ से ही मैं इसको ओपन कर सकता हूँ, यहीं से मैं इसको क्लोज कर सकता हूँ। So that is really convenient, driver को निकलने की भी ज़रूरत नहीं है, आप एकदम आओ सीधा कार के अंदर बैठो। सो दैट्स रियली गुड। यहाँ पे आपको लाइट्स के बटन्स मिल जाते हैं, ठीक है। अब आती हैं आपकी दो दो सनरूफ। तो सबसे पहले मैं आपको, अ, रियर की सनरूफ दिखाता हूँ। सो, ये जो रियर वाली सनरूफ है ना, वो अंदर जाती है, ऊपर की तरफ नहीं जाती है, अंदर जाती है। और ये जो आगे वाली सनरूफ है ना, ये ऊपर की तरफ जाएगी। सो, दोनों सनरूफ यार अलग-अलग तरीके से ओपन होती हैं। ये वाली जो सनरूफ है वो ऊपर जाएगी, ये वाली अंदर जाएगी, और दो दो सनरूफ आपको मिल रही हैं। तो यार पीछे वालों के भी मजे हैं, आगे वालों के भी मजे हैं, <laughs> दोनों को कोई दिक्कत नहीं। सो, दोनों यार यहाँ पे बहुत मज़ेदार तरीके से बैठ सकते हैं। अब सेफ्टी के बारे में बात की जाए तो Kia Carnival में आपको सारे सेफ्टी फीचर स्टैंडर्ड मिलते हैं, मतलब right from the base model आपको छह airbag, ABS with EBD, traction control, electronic stability program, corner stability program, सारी चीज़ें आपको मिलने वाली हैं। आइसोफिक्स माउंट्स भी हैं। सो सेफ्टी के मामले में यार कोई भी दिक्कत नहीं है, मतलब आपको सारे सेफ्टी फीचर स्टैंडर्ड मिल रहे हैं। ऐसा कुछ भी नहीं है कि आप नीचे वाला मॉडल लो या फिर ऊपर वाला मॉडल लो, आपको सारे सेफ्टी फीचर स्टैंडर्ड मिलेंगे। सो दैट्स अमेजिंग। अब इस तरफ भी आपको कुछ चीज़ें और दिखाना है, मतलब <laughs> इस गाड़ी के फीचर्स यार ख़त्म ही नहीं होते हैं। सो यहाँ पे भी आपको अच्छी बड़ी डोर पॉकेट्स मिल जाती है। अब अगर आप यहाँ पे देखो तो आपको यहाँ से ना पूरी गाड़ी को लॉक और अनलॉक करने का फीचर मिलता है। सो अब ऐसा क्यों है? बिकॉज आपको ही पता होगा जब भी कोई वीआईपी ट्रैवल करता है उनके साथ सामने की तरफ एक बॉडीगार्ड बैठता है। तो ड्राइवर का तो यार उतना रोल नहीं रहता, बट बॉडीगार्ड को सब कुछ पता रहता है कि कब अनलॉक करना है कब नहीं करना है, तो वो सब कुछ यहाँ से कर सकता है, कब लॉक करना है कब अनलॉक करना है। तो दैट इज़ रियली गुड। यहाँ पे भी आपको थोड़ा सा स्पेस मिल जाता है। अब अगर आप यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी यार आपको थोड़ा सा स्पेस मिलता है। सो अगर आपको यहाँ पे भी कुछ रखना है तो वो भी आप रख सकते हो। ऑल्सो अगर आप यहाँ पे देखें तो आपको क्वार्टर ग्लास मिल जाता है, जिसकी वजह से इस गाड़ी में बिल्कुल ही ब्लाइंड स्पॉट क्रिएट नहीं होते, मतलब आप मानोगे नहीं। बट इस गाड़ी को मैंने वहां से पूरा रिवर्स करते हुए ऐसा लेके पूरा ऐसे करके लगाया है, and that was only possible because यार इस गाड़ी को जब आप चलाते हो ना, आपको बिल्कुल भी ऐसा फील नहीं होता है that you are driving a very big vehicle. जब आप इस सीट में बैठोगे ना, आपको ऐसा लगेगा कि यार मैं नॉर्मल गाड़ी चला रहा हूँ। अब हाँ, ये चीज़ है कि एकदम आ, मतलब आ, भरे हुए एरिया में मत घुस जाना, एकदम कंजेस्टेड एरिया में मत घुस जाना। बट नॉर्मली जब आप चलाते हो ना, जैसे हाईवे पे चलाओगे या फिर नॉर्मल सिटी रोड्स में भी चलाओगे ना, तब भी आपको इस गाड़ी का शेप एंड साइज इंटिमिडेट नहीं करेगा। अगर आप इसको चलाना भी चाहते हो तो आराम से चला पाओगे। So that is one big advantage with this vehicle. मतलब इसका साइज ना आपको डराता नहीं है। थोड़ी देर में, मतलब पांच मिनट में you will get use to it. So that is really good. बाकी यार स्पेस है बहुत बढ़िया है, <laughs> मतलब स्पेस तो देख के मैं खुद बार बार हैरान हो जाता हूँ। सो I know यार ये वीडियो बहुत लंबा हो गया होगा, इसलिए ना इस वीडियो में मैं ड्राइव पार्ट को इंक्लूड नहीं कर रहा हूँ, बिकॉज इतनी चीज़ें थी यार इस गाड़ी के बारे में बताने के लिए कि बताते बताते मेरे को लगता है ये तीस चालीस मिनट का वीडियो बन गया होगा। सो, <laughs> इतनी चीज़ें हैं इस गाड़ी में। सो ड्राइव पार्ट यार कभी और कर लेंगे। वैसे मेरे को नहीं लगता इसका ड्राइव पार्ट किसी को देखना भी होगा, because people buy it for the sheer comfort, for the sheer luxury. इस प्राइस सेगमेंट में आपको ऑक्टाविया मिल जाती है, जीप कंपास मिल जाती है, बहुत सी गाड़ियां हैं। बट ये गाड़ी पता है कौन लेता है? जिसको सिंपली पीछे वाली सीट में बैठना है और आराम से मतलब अपने ऑफिस तक जाना है या फिर लंबे टूर करने हैं या फिर उसको sheer कंफर्ट और स्पेस चाहिए, उन लोग इस गाड़ी को लेते हैं। और उनके लिए यार ये इतनी बढ़िया गाड़ी है, मतलब कितना स्पेस है, कितना कंफर्ट है और इतने सारे फीचर्स हैं। मतलब इन टर्म्स ऑफ फीचर्स आपको फीचर्स की तो कभी भी कमी फील नहीं होने वाली है। बहुत से लोग बोलते हैं यार कि फॉरेन में नई वाली carnival आती है, मतलब ठीक है वो आती होगी, बट <laughs> यहाँ पे कौन सी कमी है? लिटरली कोई कमी नहीं है। बस हाँ ये चीज़ है कि इसका डैशबोर्ड अब थोड़ा सा पुराना दिखने लगा है, तो वो सब चीज़ें थोड़ी सी अपडेट की जा सकती हैं। बाकी लिटरली यार इतना स्पेस है, इतना कंफर्ट है, इतने फीचर्स हैं, इतना प्रीमियमनेस है कि आपको मज़ा आने वाला है। So if you want a vehicle for sheer comfort and luxury, जिसमें आप लॉन्ग डिस्टेंस जाओ और अगर आपकी बड़ी फैमिली है उनके साथ आपको ट्रैवल करना है, मतलब even in the third row आप आराम से बैठ पाते हो। सो वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं। मैंने बैठ कर नहीं दिखाया बिकॉज कोई मतलब नहीं है यार, <laughs> आपको पता है लुकिंग एट द साइज आप आराम से इस गाड़ी में थर्ड रो में भी बैठोगे, सेकंड रो में भी बैठोगे, फर्स्ट रो में भी बैठोगे, तो तीनों जगह आपको बैठने के मामले में कोई दिक्कत फील नहीं होने वाली है। स्पेस के मामले में बिल्कुल भी दिक्कत नहीं है, बिल्कुल भी उसके बारे में कंफ्यूज नहीं होना। So if you want a vehicle which is big, which gives you that sheer comfort, जिसमें आपको प्रीमियमनेस, राजा महाराजा वाली फीलिंग आए, <laughs> then this is the vehicle for you. So ये था यार आज का वीडियो। So thanks for watching guys, hope you like this video. उसको लाइक कर देना, सब्सक्राइब करना, बेल आइकन दबा देना एंड कमेंट ऑन ब्लॉग को वीडियो कैसा लगा। And see you next video.
मेहनत देख रहे हो, लाइक सब्सक्राइब करके जाना। मैं इसलिए एसी चालू नहीं करता हूँ, बहुत सी बार आप लोग बोलते हो कि भैया एसी चालू कर लिया करो, फिर यार उसकी आवाज़ आती है, ऑडियो उतना अच्छा नहीं आता है, and I want you guys to have the best audio, the best video. So वो एक चीज़ है, तो लाइक सब्सक्राइब कर देना। बाकी गाड़ी कैसी लगी वो ही मेरे को बता के जाना, and see you next video, bye.